Welcome back everyone. Practice set number ये 298 है। टेस्ट सीरीज यूपीपीएससी पीसीएस के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर। इस टेस्ट सीरीज की Playlist बना रखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका उसका लिंक है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 298 तक पहुँच सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किसने मासिक पत्रिका वितल विध्वंसक शुरुआत की? वितल विध्वंसक या विटाल विध्वंसक कुछ भी लिखा आ सकता है इसको, और यह प्रश्न यूपीएससी सिविल सेवा में पूछा जा चुका है। इसका उत्तर है Gopal Baba Balankar, option number A है इसका आंसर। देखिए, गोपाल बाबा बालंकर, जिन्हें गोपाल कृष्ण के नाम से भी जाना जाता है, को निम्न जातियों के जागरण के आंदोलन में अग्रणी माना जाता था। उन्होंने रायगढ़ जिले में जातिगत भेदभाव के उन्मूलन की दिशा में काम किया। वितल विध्वंसक यानी ब्राह्मणवादी व्यवस्था को नष्ट करने वाला नामक समाचार पत्रिका की शुरुआत करने वाले वो पहले दलित थे। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। वर्ष 1907 में स्थापित Indian society of oriental art द्वारा प्रदान की जाने वाली पहली छात्रवृत्ति किसे प्राप्त हुई थी? किसे प्राप्त हुई थी? नंदलाल बोस को प्राप्त हुई थी। देखिए, भारतीय कला पर एक अमिट छाप छोड़ने वाले नंदलाल बोस वर्ष 1907 में स्थापित Indian society of oriental art द्वारा प्रदान की जाने वाली छात्रवृत्ति के पहले प्राप्तकर्ता थे। और चित्रकला के क्षेत्र में अवनींद्रनाथ टैगोर ने अजंता, मुगल और राजपूत चित्रकला से प्रेरणा लेते हुए अपनी रचनाओं में उन्हें स्थान देते हुए भारतीय कला क्षेत्र पर विक्टोरियन प्रकृतिवाद के वर्चस्व को समाप्त किया। तो ये भी नाम इंपॉर्टेंट है। और पहली छात्रवृत्ति मिली नंदलाल बोस को, तो इसका आंसर क्या हो गया? Nandlal Bose, option number B में है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। वर्ष 1905 में लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? बहुत पूछा जाता है प्रश्न हिस्ट्री में, और इसका उत्तर है Shyamji Krishna Varma, option number A है इसका answer. Annie Besant, madam Bhikaji Cama, Madanlal Dhingra, तीनों इंपॉर्टेंट नाम है, बहुत प्रश्न बनते हैं इन सभी एग्जाम्स में, सबको देख लेंगे एक बार। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने वर्ष 1905 में लंदन में भारतीय छात्रों के लिए एक केंद्र के रूप में Indian home rule society India house शुरू की थी। साथ ही उन्होंने भारतीय कट्टरपंथी युवाओं को एकजुट करने के लिए एक छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत की तथा द इंडियन सोशियोलॉजिस्ट पत्रिका भी निकाली। सावरकर और हरदयाल जैसे क्रांतिकारी इंडिया हाउस के सदस्य बने। ऑप्शंस में मदन लाल ढींगरा। मदन लाल ढींगरा ने वर्ष 1909 में नौकरशाह कर्जन वाइली की हत्या कर दी थी। इंपॉर्टेंट लाइन है, प्रश्न बनता है।
मैडम भिकाजी कामा की बात करें, मैडम भिकाजी कामा एक पारसी क्रांतिकारी थी। उन्होंने फ्रांसीसी समाजवादियों के साथ संपर्क स्थापित किया और वंदे मातरम का प्रकाशन किया। मैडम भिकाजी कामा 22 अगस्त 1907 को विदेशी भूमि पर भारतीय ध्वज फहराने वाली पहली व्यक्ति थी। जर्मनी के स्टटगार्ट में अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी सम्मेलन में ध्वज फहराते हुए उन्होंने भारतीय उपमहाद्वीप पर नियंत्रण स्थापित करने वाले अंग्रेजों से समानता और स्वायत्तता की अपील की थी। बहुत प्रश्न बनते हैं एनी बेसेंट से। एनी बेसेंट ने भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना की थी और होम रूल लीग की शुरुआत की। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की वो पहली महिला अध्यक्ष थी। उन्होंने वर्ष 1917 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ समाचार पत्र का लेखन भी किया उन्होंने। सारे के सारे बुलेट पॉइंट्स हैं, इनसे सवाल बनते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। फिलिंग द ब्लैंक्स भरना छोटा सा। गदर पार्टी एक क्रांतिकारी समूह था जिसका साप्ताहिक समाचार पत्र डैश के नाम पर किया गया था। विराट के नाम पर, गदर के नाम पर, लहर के नाम पर, संग्राम के नाम पर। क्या आएगा यहाँ पर? गदर ही आएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। देखिए, गदर पार्टी एक क्रांतिकारी समूह था जिसका गठन साप्ताहिक समाचार पत्र गदर के नाम पर किया गया था। इसका मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को में था और इसकी अन्य शाखाएँ अमेरिकी तटीय और सुदूर पूर्वी क्षेत्र तक विस्तृत थीं। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसका संबंध वर्ष 1915 की Berlin committee for Indian independence से नहीं था? 1915 की Berlin committee for Indian independence से नहीं था किसका संबंध? जिस जिसका था पहले उसको देख लेते हैं। वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय का था, भूपेंद्र नाथ दत्ता का था, लाला हरदयाल का था, गुरबख्श सिंह ढिल्लो का नहीं था, तो गुरबख्श सिंह ढिल्लो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए, वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय, भूपेंद्र नाथ दत्ता और लाला हरदयाल तथा अन्य लोगों ने वर्ष 1915 में भारतीय स्वतंत्रता के लिए बर्लिन समिति की स्थापना की थी। इन क्रांतिकारियों का लक्ष्य विदेशों में बसे भारतीय लोगों को भारत में हथियार तथा स्वयं सेवकों को भेजने के लिए संगठित करना था, ताकि वहां भारतीय सैनिकों के बीच विद्रोह भड़काया जा सके। साथ ही देश की आज़ादी के लिए ब्रिटिश भारत पर एक सशस्त्र आक्रमण का आयोजन किया जा सके। गुरबख्श सिंह ढिल्लो ये किससे थे फिर? गुरबख्श सिंह ढिल्लो ने पांचवीं गुरिल्ला रेजिमेंट के प्रशिक्षण और देखभाल का काम किया। रंगून में नेताजी से मुलाकात की उन्होंने और बाद में उन्होंने नेहरू ब्रिगेड के कमांडर का पद प्रदान किया गया उन्हें।
वह शाहनवाज खान, प्रेम सहगल के साथ उन तीन आईएनए अधिकारियों में से एक थे जिन पर दिल्ली के लाल किले में औपनिवेशिक शासन पर मुकदमा चलाया गया था। इंपॉर्टेंट नाम है तीनों, शाहनवाज खान, प्रेम कुमार सहगल, गुरबख्श सिंह ढिल्लों पर चलाया गया था लाल किले में औपनिवेशिक शासन द्वारा मुकदमा। ये प्रश्न भी बनता है एग्जाम में। इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट पीडीएफ सीरीज प्राप्त कर सकते हैं ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। कारावास में डाले जाने वाले पहले भारतीय पत्रिका पत्रकार कौन थे? तारकनाथ दास, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बाल गंगाधर तिलक, अरविंद घोष। इसका answer option number B, Surendranath Banerjee. Surendranath Banerjee कारावास में डाले जाने वाले पहले भारतीय पत्रकार थे। इसका कारण था कि एक संपादकीय में बनर्जी ने बंगालियों की धार्मिक भावनाओं के प्रति असंवेदनशील होने के लिए आक्रोशित तरीके से कलकत्ता उच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश की आलोचना की थी। क्वेश्चन नंबर सेवन, बुर्जहोम पुरातत्व स्थल से नवपाषाण युग के अस्थि निर्मित औजारों की जानकारी मिलती है। यह स्थल कहाँ स्थित है? बुर्जहोम है जम्मू कश्मीर में। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। देखिए, बुर्जहोम पूरा स्थल पुरातत्व स्थल जम्मू कश्मीर में स्थित है। यहाँ से नवपाषाण युग के अस्थि निर्मित औजारों की जानकारी मिलती है, तो विकल्प सी करेक्ट हो जाएगा। सबसे प्रभावी उपकरणों में शिकार करने एवं पेड़ों की कटाई के लिए चमकदार पॉलिश की गई कुल्हाड़ियाँ पाई गई हैं। इसके अतिरिक्त एक तो जम्मू कश्मीर का बुर्जहोम हो गया और बिहार का चिरांद में अस्थियों से बने उपकरण पाए गए हैं और असम की गारो पहाड़ियों में भी नवपाषाणकालीन उपकरण पाए गए हैं। तो विकल्प सी यहाँ पर सही हो जाएगा, जम्मू कश्मीर का बुर्जहोम। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। चारों वेदों में सबसे लघु वेद कौन सा है और सबसे बड़ा वेद कौन सा है? ये भी प्रश्न। सबसे बड़ा तो ऋग्वेद है, सबसे लघु कौन सा है? सबसे लघु है सामवेद, डी है इसका आंसर। देखिए, चारों वेदों में सबसे छोटा वेद सामवेद है और इसमें ऋग्वेद की संहिता से कई श्लोक लिए गए हैं। सामवेद का संकलन विशेष रूप से अनुष्ठान संबंधी अनुप्रयोगों के लिए किया गया है, क्योंकि इसके सभी छंद सोम यज्ञ कार्यों तथा उससे उद्धृत अनुष्ठानों में पाठ किए जाने हेतु पाठ किए जाने हेतु हैं। दस मंडल और एक हजार अट्ठाईस सूक्त के साथ ऋग्वेद सबसे बड़ा है। किस पाषाण युग के लोगों की चित्रकला में सबसे अधिक रुचि थी? पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नवपाषाण काल, इनमें से कोई नहीं। पहिए का आविष्कार हुआ था नवपाषाण काल में।
चित्रकला में सबसे अधिक रुचि पूरा पाषाण काल के लोगों में तो होगी नहीं, मध्य पाषाण युग, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। देखिए, मध्य भारत की विंध्य पहाड़ियों में पाए गए शैल चित्रों से स्पष्ट है कि मध्य पाषाण काल में लोगों का लोगों का कला से विशेष लगाव था। मध्य पाषाण काल के शैल चित्र मध्य प्रदेश के आदमगढ़ तथा भीमबेटका, ठीक है, मध्य प्रदेश के आदमगढ़ और भीमबेटका, उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ और मिर्जापुर में पाई जाती हैं, ये पाए जाते हैं। बी है इसका आंसर फिर। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को निम्नलिखित में से किस पशु के विषय में जानकारी नहीं थी? उनको जानकारी थी गधे की, उनको जानकारी थी बिल्ली की, उनको जानकारी थी ऊँट की, सिंह की जानकारी उनको नहीं थी, शेर की जानकारी उनको नहीं थी और घोड़े की भी नहीं थी उनको जानकारी। तो डी है इसका आंसर। देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता में पालतू पशुओं में बिल्ली, कुत्ते, गधे, ऊँट, भेड़, बकरी और भैंस आदि शामिल थे। घोड़े के उपयोग के पुख्ता साक्ष्य अभी तक प्राप्त नहीं हुए हैं। मोहनजोदड़ो में घोड़े के साक्ष्य को लेकर मतभेद है। साथ ही लोथल से पाए गए संशयपूर्ण टेरिकोटा मूर्ति और सुरकोटदा से अनिश्चित घोड़ों, अनिश्चित अवशेषों से घोड़े के संबंध में विशेष जानकारी नहीं मिलती है। सुरकोटदा। और भोजन के लिए कई अन्य शिकार पशुओं का शिकार किया जाता था, जिनमें हिरण, हाथी और गैंडा भी शामिल थे, जिनसे हड़प्पावासी अच्छी तरह परिचित थे। किंतु सिंधु घाटी सभ्यता में सिंह के विषय में कोई प्रमाण अथवा साक्ष्य प्राप्त नहीं हुआ है, तो विकल्प डी सही है इसका। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। सिंधु घाटी सभ्यता के विस्तार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सबसे उत्तरी स्थल मांडा, सबसे दक्षिणी स्थल दैमाबाद, सबसे पश्चिमी स्थल सुरकोटदा, सबसे पूर्वी स्थल आलमगीरपुर। देखिए, सबसे दक्षिणी स्थल दैमाबाद महाराष्ट्र में ठीक है, सबसे उत्तरी स्थल मांडा भी ठीक है, सबसे पूर्वी स्थल उत्तर प्रदेश का आलमगीरपुर ये भी सही है, लेकिन सबसे पश्चिमी स्थल सुरकोटदा नहीं है, ये गलत है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे जो पश्चिमी स्थल है वो पाकिस्तान के बलूचिस्तान में स्थित है, ठीक है, उसका नाम है सुतकागेंडोर। तो सिंधु घाटी सभ्यता के विस्तार की बात करें तो सबसे उत्तरी स्थल है मांडा, भारत के जम्मू कश्मीर का। सबसे दक्षिणी स्थल है दैमाबाद, महाराष्ट्र का। इंपॉर्टेंट है, मैच वैच करने के लिए पूछता है। सबसे पश्चिमी स्थल सुटकोतदा नहीं है, सबसे पश्चिमी स्थल है सुतकागेंडोर, पाक ईरान सीमा पर स्थित है या पाकिस्तान के बलूचिस्तान में। और सबसे पूर्वी स्थल है आलमगीरपुर, उत्तर प्रदेश का। इनको मैच वैच करने के लिए पूछता है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित कथनों में से कौन से, कौन सा लोथल के संबंध में सही नहीं है?
यह कैम्बे की खाड़ी के पास एक पत्तन था। प्रोफेसर एस आर राव ने इसका उत्खनन किया। प्राकृतिक बंदरगाह था, यहाँ कोई दुर्ग नहीं था। देखिए, इस तरह के जीएस के कम से कम 150 प्रश्न मिलेंगे। 15-15 या 20-20 के टेस्ट में आने वाले कुछ दिनों में सारे के सारे इंपॉर्टेंट होंगे वो डेढ़ सौ, एक सौ, ठीक है, डेढ़ सौ या एक सौ पचास। प्रैक्टिस जरूर करिएगा इनकी। यह कैम्बे की खाड़ी के पास स्थित एक पत्तन था, ठीक है। इसका उत्खनन प्रोफेसर एस आर राव ने किया था, यह भी ठीक है। यहाँ कोई नगर दुर्ग नहीं था, यह भी ठीक है। यह एक कृत्रिम बंदरगाह था, प्राकृतिक बंदरगाह नहीं था लोथल। गलत है सी, और सी ही इसका आंसर होगा क्योंकि अपने को इनकरेक्ट ढूंढना है। देखिए, यह गुजरात में कैम्बे की खाड़ी के पास भोगवा नदी पर स्थित पत्तन था। इसका उत्खनन प्रोफेसर एस आर आर ने किया था। यहाँ भोगवा नदी के माध्यम से खंबात की खाड़ी से जुड़ा, ठीक है, यहाँ भोगवा नदी के माध्यम से खंबात की खाड़ी से जुड़ा और ईंट से निर्मित एक कृत्रिम बंदरगाह पाया गया था, ठीक है, लोथल। तो विकल्प सी करेक्ट हो गया। यहाँ धान के अवशेष भी पाए गए हैं। अन्य स्थलों की तुलना में यहाँ के घरों की विशिष्टता है कि ये मुख्य सड़कों से जुड़े हुए हैं और यहाँ कोई नर, नगर दुर्ग भी नहीं है। तो ए करेक्ट है, बी करेक्ट है, डी भी करेक्ट है, लेकिन सी करेक्ट नहीं है क्योंकि एक कृत्रिम बंदरगाह, ठीक है, ईंटों से निर्मित है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। प्रश्न नंबर तेरह है, पाटलिपुत्र में एक किले का निर्माण किसने करवाया था? काला अशोक, अजातशत्रु, उदयन या बिंबिसार? पाटलिपुत्र में एक किले का निर्माण करवाया था अजातशत्रु ने। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। देखिए, बौद्ध लेखकों के अनुसार अजातशत्रु का उत्तराधिकारी उसका पुत्र उदयन था। हालाँकि पाटलिपुत्र में किले का निर्माण अजातशत्रु ने करवाया था, किंतु उसके पुत्र उदयन ने पाटलिपुत्र को एक शहर के रूप में विकसित किया। यह सोन और गंगा नदियों के संगम पर स्थित था। चूँकि पाटलिपुत्र मगध साम्राज्य के केंद्र में था, इसलिए उन्होंने अपनी पहले की राजधानी राजगृह के स्थान पर पाटलिपुत्र को राजधानी बनाया। उन्होंने सोन और गंगा नदियों के संगम पर स्थित एक शहर के रूप में पाटलिपुत्र में किले का निर्माण करवाया था। तो विकल्प बी करेक्ट है। विकल्प बी में कौन है? अजातशत्रु। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा तोलकाप्यम के संबंध में सही नहीं है? यह तमिल साहित्य का सबसे प्राचीन साहित्य है। इलांगो अदिगल ने इसकी रचना की थी। तमिल व्याकरण की एक रचना है ये, और यह संगम काल की राजनीतिक और सामाजिक आर्थिक स्थितियों के बारे में जानकारी प्रदान करता है या करती है।
देखिए, दो रचनाएँ बड़ी इंपॉर्टेंट है, एक तो तोलकाप्यम है और दूसरी है शिल्पाधिकारम। यूपीएससी और स्टेट पीसीएस में प्रश्न इनसे बनते ही रहते हैं। अब कौन इनके रचनाकार हैं, किस किस की कहानी है इन किताबों में, ये भी प्रश्न बनते रहते हैं। तो तोलकाप्यम तमिल साहित्य का सबसे प्राचीन साहित्य है, ठीक है। इसकी रचना तोलकाप्यर ने की थी, इलांगो आदिगल ने नहीं। इलांगो आदिगल रचनाकार है शिल्पाधिकारम का, जिसमें कोवलन और कलंगी की, कन्नंगी की प्रेम कहानी है। तो ये गलत हो गया यहाँ पर। बाकी तमिल व्याकरण की एक रचना है तोलकाप्यम, और संगम काल की राजनीतिक और सामाजिक आर्थिक आर्थिक स्थितियों के बारे में जानकारी प्रदान करती है, करता है। तो इनकरेक्ट कौन सा हो गया यहाँ पर, बी वाला स्टेटमेंट। देखिए, तोलकाप्यम तमिल साहित्य का सबसे प्राचीन ग्रंथ है, किसने लिखा है ये? तोलकाप्यर ने, ठीक है। तो तोलकाप्यम का लेखक कौन है? तोलकाप्यर। यद्यपि यह रचना तमिल व्याकरण से संबंधित है, फिर भी यह संगम काल की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक स्थितियों के बारे में जानकारी प्रदान करता है, करती है। यह तीन प्रमुख विभागों में विभाजित है। अब बात करते हैं इलांगो आदिगल की रचना शिल्पाधिकारम। शिल्पाधिकारम का लेखक कौन है? इलांगो आदिगल, ठीक है। इसमें क्या है? यह एक व्यापारी कोवलन की कहानी है, जिसमें वह अपनी कुलीन पत्नी कन्नंगी की उपेक्षा करके कावेरी पट्टनम की एक माधवी नामक वैश्या से प्रेम करने लगता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा गुप्तकालीन सिक्कों के संबंध में सही नहीं है? यानी तीन यहाँ पर सही होंगे, एक यहाँ पर गलत होगा, उसी को ढूंढना है। चांदी के रुपयों को रुपयक कहा जाता था, सोने के सिक्कों को दिनार कहा जाता था। गुप्त काल के दौरान जारी किए गए सोने के सिक्कों की गुणवत्ता बहुत अच्छी थी। गुप्तकालीन शासक अनुष्ठान कार्य के पश्चात विशेष सिक्के जारी करते थे। तो गुप्तकालीन सिक्कों के संबंध में जो जो सही है पहले उसको देख लेते हैं। चांदी के सिक्कों को रुपयक, सोने को दिनार कहा जाता था, दोनों ठीक है ये। गुप्तकालीन शासक अनुष्ठान कार्य के पश्चात विशेष सिक्के जारी करते थे, ये भी ठीक है। गुप्त काल के दौरान जारी किए गए सोने के सिक्कों की गुणवत्ता बहुत अच्छी नहीं थी, यही गलत है और यही अपना आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए, इस काल के चांदी के सिक्कों को, गुप्त काल के चांदी के सिक्कों को रुपयक कहा जाता था, हालाँकि सोने के सिक्कों को दिनार के नाम से जाना जाता था। गुप्त शासकों ने बड़ी संख्या में सोने के सिक्के जारी किए, हालाँकि कनिष्क द्वारा जारी किए गए सोने के सिक्कों की तुलना में इनकी जो गुणवत्ता थी वो कम थी। तो विकल्प सी आंसर हो गया क्योंकि वो गलत हो गया। समुद्रगुप्त कुमारगुप्त द्वारा अश्वमेध के बाद जारी किए गए सिक्कों में युप स्तंभ से बंधे घोड़ों को दर्शाया गया है, घोड़े को दर्शाया गया है। चंद्रगुप्त कालीन सिक्कों पर सांप का शिकार करते गरुड़ अंकित हैं। सोना, चांदी, तांबा जैसी धातुओं का उपयोग आभूषण बनाने और सिक्के जारी करने के लिए किया जाता था।
तो ये फिफ्टीन इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसी तरह के 150 प्रश्न एक दो तीन दिनों में, ठीक है, टेस्ट में एडेड होंगे, तो प्रैक्टिस करते रहिएगा हर दिन। धन्यवाद।